वैरायटी यानी कि सोर्स ऑफ फूड, फूड कहाँ से मिलता है उसके विषय में हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं डिजिटल बोर्ड पर, डिजिटल माध्यम से। ओके, इसको आप सही ढंग से पढ़ेंगे। पहले मैं पढ़ा चुका हूँ आपको, बुक्स पर पढ़ा दिया है, अब आपको इस तरीके से मैं और पढ़ाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम थोड़ी सी बातें कर लेते हैं कि जो हमें भोजन मिलते हैं कितनी वैरायटी के या कितनी किस्म के मिलते हैं। देखिए, फूड जो होते हैं वो अलग-अलग वैरायटी के होते हैं। जैसे कुछ हम खाते हैं, बहुत सारे बच्चे खाते हैं, कोई इडली खाता है, कोई मान के चलिए सैंडविच खाता है, कोई पूरी खाता है, और कोई भी मान के चलिए बहुत सारे जो स्प्राउटेड बीन्स सलाद होते हैं, यानी स्प्राउटेड कहते हैं अंकुरित जो चने वगैरह होते हैं उनको खाता है। तो खाने के भी अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग आइटम होते हैं जो आपके घरों में तैयार किए जाते हैं। जैसे किसी के घर पूरी तैयार की जाती है, किसी के घर ढोकला तैयार किया जाता है, किसी के घर उपमा तैयार किया जाता है। लेकिन ये होते हैं फूड आइटम होते हैं, लेकिन जिनसे ये आइटम बनते हैं उन्हें हम इंग्रेडिएंट कहते हैं। और वो इंग्रेडिएंट हमें कहाँ से मिलते हैं, वो सभी के सभी हमें प्लांट से मिलते हैं। ओके, जितने भी हमारे किचन में हमारी मदर जो भी कुछ बनाती हैं, भोजन में जो कुछ बनाती हैं, वो सारा का सारा भोजन हमारा प्लांट से आता है और एनिमल से आता है। देखिए जैसे रॉ राइस हैं, कच्चे राइस हैं, उनको बॉइल्ड कर रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है, राइस भी कहाँ से आए, प्लांट से आए। तो अब हम इसमें जो पढ़ाने वाले हैं सोर्स ऑफ फूड पढ़ाने वाले हैं। जो भी भोजन आता है, आपके डैडी आए मार्केट से, फ्रूट लेके आए, वेजिटेबल्स लेके आए हैं, ये सब कहाँ से आया, प्लांट से आया। ओके, अब आते हैं जैसे कुछ स्पाइस हैं, कुछ मसाले हैं, ये भी हमें प्लांट से मिलता है। ऑयल है, ये भी प्लांट से ही आता है। ओके, लेकिन कुछ ये साल्ट है, ये प्लांट से नहीं आता, ये रॉक से आता है और समुद्र से निकाला जाता है बाष्पीकरण करके। ओके, तो ये हैं हमारे जो भी हम कुछ खाना पीना बनाते हैं, ये सभी हमारे इंग्रेडिएंट हैं। ये कम से कम हमें आवश्यकता होती है इनकी, इससे हमारा जो भी कुछ बनाते हैं, फूड आइटम जो बनाते हैं, वो इनसे ही मिलकर बनाया जाता है। अब नेक्स्ट आते हैं हम मेन टॉपिक पर अपने Food from plants, यानी प्लांट से प्राप्त होने वाले फूड।
Food from plants.
जैसे सीरियल, सीरियल कहते हैं अनाज, पल्सेस कहते हैं दालें, वेजिटेबल कहते हैं सब्जियां, फ्रूट्स कहते हैं फल, स्पाइस कहते हैं मसाले, ऑयल कहते हैं तेल, वनस्पति तेल, एंड शुगर चीनी है, ये सभी और बेवरेज कहते हैं जो गर्म रखने के लिए हमारे लिए कुछ चीज़ें पी जाती हैं, जैसे चाय है, कॉफ़ी है, ये सब बेवरेज में आते हैं। इस प्रकार के जितने भी फूड आइटम हैं सभी के सभी हमें प्लांट से मिलते हैं। हम आपकी बुक में पढ़ा चुके हैं, आपकी बुक में ये सब है, बुक में बुक के तरीके से और डिजिटल बोर्ड पर हमने आपको अच्छी सी स्लाइड तैयार करके आपको समझाया है। तो आप समझ गए, हमारे प्लांट से ही मिलते हैं। सीरियल जितनी भी दालें और अनाज होते हैं, जितने भी अनाज होते हैं, ये सब गेहूं, मक्का, बाजरा हैं, ये सब सीरियल होते हैं, सीरियल क्रॉप्स होती हैं, धान वगैरह सब सीरियल क्रॉप्स हैं। ओके, ये हमें प्लांट से मिलती हैं। पल्सेस होती हैं जो दालें होती हैं, जैसे मटर है, चना है, राजमा है, रमे रमास हैं, और बहुत सारे प्लांट्स होते हैं जो जिनसे हमें दालें मिलती हैं, उन्हें हम कहते हैं पल्सेस प्लांट्स या पल्सेस क्रॉप्स। अब आते हैं कुछ वेजिटेबल्स होती हैं। वेजिटेबल आप जानते हैं, आप मार्केट से भी वेजिटेबल आते हैं, अपने खेतों में भी उगाते होंगे, हैं, उन्हें हम वेजिटेबल कहते हैं। ये भी हमें कहाँ से मिलती है? प्लांट से मिलती हैं। अब आते हैं फ्रूट्स। बहुत सारे प्रकार के फ्रूट्स होते हैं, मार्केट से भी लाते हैं, कुछ आपके आसपास भी उगाए जाते हैं या उगते हैं, हैं। ये जो फ्रूट्स होते हैं ये भी सब किससे मिलते हैं? प्लांट से मिलते हैं। स्पाइस जितने भी मसाले होते हैं, अब आप तो देखेंगे कि सर पैकेट में आता है, पैकेट में आने से पहले जो मसाला है वो सब प्लांट से ही मिलता है। तो जिस मसाले को आपने देखा होगा उसको मैं थोड़ा सा सिंपल तरीके से बता देता हूं। इस मसाले में आपने सिंपली देखा होगा मिर्च के लिए जो रेड चिल्ली पाउडर है, ये लंबी लंबी ग्रीन मिर्च जो होती हैं वो पक जाती हैं, वो रेड हो जाती है, उसका पाउडर बना दिया जाता है, यहाँ आ जाता है। और आप कोरिएंडर खाते हैं, धनिया खाते हैं, तो धनिया जब ग्रीन पत्ती खाते हैं तब वो उसकी लीफ खाते हैं, जब वो पक जाता है तो उसमें गोल गोल धनिया निकलता है, उसको सुखा लिया जाता है, उसको पीस के और पैकेट में बंद करके आपके पास भेज दिया जाता है, यही स्पाइस हो जाते हैं। इसी प्रकार आपके बहुत सारे मसाले हैं जितने भी किचन में यूज किए जाते हैं सभी के सभी प्लांट से आते हैं। ऑयल, ऑयल भी प्लांट से मिलता है। आपने देखा होगा सरसों का ऑयल आपने खाया होगा, हैं, खाते हैं ना सभी, सरसों का तेल प्रवाते हैं, वो अचार भी डालते हैं, प्लांट से मिलता है। कोकोनट का ऑयल भी होता है, मूंगफली का ऑयल भी होता है। इसी प्रकार से बहुत सारे ऑयल होते हैं, तिल का होता है, सन का होता है। आप अपने घर में भी इसको डिस्कस करके पता लगा सकते हैं किस किस का ऑयल होता है जो खाने के काम आता है। इसे हम खाद्य ऑयल भी कहते हैं, ओके, इडेबल ऑयल भी कहते हैं। अब कहेंगे शुगर, सर शुगर तो फैक्ट्री से आती है, शुगर फैक्ट्री से आती है, लेकिन फैक्ट्री में बनती किससे है? शुगर केन से, गन्ना से बनती है। और गन्ना एक प्लांट होता है और ये खेतों में उगाया जाता है। इतनी बात समझ में आ गया? एनी प्रॉब्लम? और बेवरेज यानी चाय की जो पत्ती हम चाय पीते हैं सुबह की सुबह या कॉफी पीते हैं, ये जितने भी बेवरेज होते हैं वो सभी के सभी प्लांट से ही प्राप्त होते हैं। तो ये चैप्टर था हमारा सोर्स ऑफ फूड। तो हमें जितने भी फूड आइटम मिलते हैं सभी के सभी प्लांट से मिलते हैं। फूड आइटम के अलावा हमें बहुत सारे अदर आइटम भी प्लांट से मिलते हैं। ये हम आपको पहले जो चैप्टर पढ़ाया है उस वीडियो में सारा का सारा बता चुके हैं। अब आपको दिखाने का टाइम है, हम आपको ये दिखा दिया। ओके,
Food from animals.
अब आता है फूड फ्रॉम एनिमल्स, यानी कुछ फू-, कुछ फूड ऐसे होते हैं, कुछ फूड ऐसे होते हैं जो प्लांट्स से नहीं, हम एनिमल से भी प्राप्त करते हैं।
Animals. Food.
इनडायरेक्ट वे में तो वो प्लांट से ही मिल रहे हैं, लेकिन हमें डायरेक्ट वे में एनिमल से मिलते हैं। जैसे दूध है, ठीक है ना, अब हम पढ़ाते हैं आपको, हैं, दूध है, एग है,
Food from animals. We get the following.
ये हम आपको बता रहे हैं कि जैसे मिल्क है, मिल्क हमें किससे मिलता है? गाय से मिलता है, बफेलो से मिलता है, गोट से मिलता है, और अदर एनिमल भी बहुत सारे होते हैं अलग-अलग जगहों पर, उनसे मिलता है। हमारे यहाँ पर इन तीन चीजों का ही हम मिल्क पीते हैं। ओके, जिनके पास मान के चलिए, अ, भैंस नहीं है, गाय है, गाय है, गाय का पीते हैं। जिनके पास गाय भैंस दोनों नहीं है, वो गोट है उनके पास, तो गोट का भी पी लेते हैं। गोट का भी दूध अच्छा होता है स्वास्थ्य के लिए। तो जो भी हम एनिमल से जो फूड मिलता है वो हमें दूध मिलता है। और कुछ जो जितने भी हमारे मांसाहारी भाई हैं, ठीक है, वो उससे मीट भी खा सकते हैं। इसका इनके नहीं, बहुत सारी चीजों के, यानी मीट के लिए और एग के लिए भी एनिमल से प्राप्त कर सकते हैं। जैसे अब इस दूध से बनता क्या है? बटर बनता है, चीज बनती है, पनीर बनता है, घी बनता है, कर्ड बनती है और आइसक्रीम बनती है। यानी ये सब कुछ किसके डिपेंड बनते हैं? सब एनिमल प्रोडक्ट जो मिल्क है उससे ये इतने आइटम आपके लिए मिलते हैं। घर में बटर खाते हैं, मक्खन खाते हैं, जब मदर क्या चलाती हैं, दही को चलाती हैं, तो ऊपर जो आ जाता है जिसे लोनी कहते हैं, वही बटर होता है। उसको फ्रिज में रख देंगे तो आपको बटर की एक पीस बन जाएगा। अब चीज आपने शादी में ज-, जब गए होंगे तो शादी में एक क्या बनती है, सब्जी बनती है, जिसे पनीर की सब्जी कहते हैं, हैं? ये भी किससे? मिल्क से बनता है। घी, घी भी आपने देखा होगा, आपके घरों में बनता होगा, घी भी, अ, मिल्क से ही तैयार होता है। कर्ड जो दही होता है, दही भी मिल्क से ही बनता है। और आइसक्रीम जो बनाई जाती है वो भी मिल्क से ही बनाई जाती है। तो ये हमारे जो बहुत सारे आइटम दूध पर डिपेंड करते हैं। और दूध किससे मिलता है हमें? एनिमल से मिलता है। जितनी भी स्वीट्स हैं, जैसे बर्फी है, रसगुल्ले हैं, ये सभी किससे बनते हैं? मिल्क से ही बनते हैं। ओके, अब आते हैं कुछ फूड फ्रॉम एनिमल्स से। एनिमल क्या होते हैं, जैसे मान के चलिए हैन है, डक है, टर्की है, ये सभी क्या हैं, ऐसे एनिमल हैं जो हमारे लिए, ये बर्ड हैं जो हमारे लिए क्या देते हैं, एग देते हैं। यानी कि फूड के रूप में एग इनके हम यूज करते हैं। ओके, अब कुछ एनिमल मांस के लिए रखे जाते हैं, ठीक, किस कुछ जैसे हैन है, आपने देखा होगा जब मार्केट जाते हैं, पेंट को जाते हैं तो दुकान लगी हुई मिलती है जो मांस बेचते हैं, काट काट के बेचते हैं, हैं जो फिश भी रखते हैं, और जो मुर्गा होता मुर्गा को भी कलम करके रख देते हैं, बकरे का भी रखते हैं, भैंसे का भी मांस रखते हैं, मांस बेचते हैं। तो कुछ, कुछ पर्सन ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, मांस को भी खाते हैं, उन्हें हम ओमनीवोरस कहते हैं। मैन जो होता है ओमनीवोरस होता है, ओमनीवोरस में भी यानी कि क्या खाता है, मांस खाता है, उसे हम मांसाहारी भी कहते हैं। ओके, तो ये किस पर डिपेंड है, ये एनिमल पर भी डिपेंड होता है। किसके लिए, मांस के लिए, एग के लिए और दूध के लिए। तो आप में बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो मात्र दूध ही पीते होंगे, और हमारी राय यही है कि दूध ही पीना, एनिमल का और कोई मांस या अंडे यूज मत करना। अब एनिमल से हमें एक चीज और मिलती है जो आपने देखा होगा, आपको स्क्रीन पर दिख रहा है हमारी पर हनी। हनी कहते हैं शहद को। ओके, शहद भी ये मक्खियां होती हैं, हनी भी होती हैं, वो इकट्ठा करके लाती हैं, उनका इकट्ठा किया हुआ भोजन, ये उनका भोजन होता है। उनका भोजन जब इकट्ठा हो जाता है हम क्या कर लेते हैं, इसको ले लेते हैं, उनसे निकाल लेते हैं। तो ये भी, ये हनी भी हमें किससे मिलता है, हनी भी से मिलता है, ये आपने देखा होगा।
Food of animals.
okay, अब हमने जो बताया what do animals eat, animal क्या खाते हैं। Okay, तो देखिए एनिमल क्या क्या खाते हैं, कैसे खाते हैं वो भी हम बताते हैं।
You have a pet dog or,
डॉग क्या करता है, लैप करता है। कैट क्या करती है, लैप करती है, यानी चट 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 चट, अ, चाटती है पानी को।
or cat?
इनके खाने की हैबिट अलग-अलग होती है।
You then surely be aware of the food these animals eat.
okay,
You must be giving milk, bread, chapati or meat.
इनकी सबकी खाने की habit भी, जितने भी एनिमल्स होते हैं इनके खाने की हैबिट भी अलग-अलग होती है। जैसे मिल्क खाते हैं, ब्रेड भी खा लेते हैं, चपाती भी खा लेते हैं, मीट भी खाते हैं। ऐसे Animal के लिए हम ओमनीवोरस कहते हैं।
Meat.
मैं जो देखिए इसमें हम एक बात को बताना आपको थोड़ा सा भूल गए, अब हम इस पर ही थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं। कुछ ऐसे एनिमल या कुछ ऐसे पर्सन होते हैं जो मांस खाते हैं, ठीक, कुछ ऐसे होते हैं जो मांस नहीं खाते, वो ओनली प्लांट्स खाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो दोनों को ही खा जाते हैं। तो उनको अलग-अलग नाम से बताया गया है आपकी बुक में, वो मैं आपको बता देता हूं। जो केवल प्लांट खाते हैं या प्लांट के आइटम खाते हैं उन्हें हम हर्बीवोरस एनिमल कहते हैं। जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जो काव है, गॉट है, बफेलो है, ये हमेशा क्या खाती है? हर्ब्स खाती है, यानी कि पेड़ पौधों की टहनियों को या पेड़ पौधों को खाती है। ओके, इन्हें हम हर्बीवोरस कहते हैं। और कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो मांस खाते हैं। ओके, उनके लिए हम मांस खाने वाले एनिमल के लिए हम कार्निवोरस कहते हैं। ये आपको याद रहेगा, कार्निवोरस क्या होता है? मांस खाने वाले एनिमल के लिए हम कार्निवोरस कहते हैं। जैसे अब मांस खाता है, ओके, जैसे अब ये आ गया, मांस आ गया, ओके, जैसे हैन को खा जाता है, डक को खा जाता है, फिश को खा जाता है या गोट को खा जाता है, ऐसे एनिमल या ऐसे किसी भी पर्सन के लिए हम कार्निवोरस कहते हैं। कार्निवोरस एनिमल जैसे लॉयन है और आपका टाइगर है, जैकाल है, ऐसे बहुत सारे एनिमल ऐसे हैं जो क्या करते हैं, वुल्फ है, वो मांस खाते हैं, उन्हें हम मांसाहारी या कार्निवोरस कहते हैं। कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो दोनों को ही खा जाते हैं, जैसे क्रो है, मैन है और आप बियर है, ये सभी क्या हैं, ये प्लांट से मिलने वाले फूड आइटम को भी खा जाते हैं और एनिमल से मिलने वाले भी फूड आइटम को खा जाते हैं, दोनों को खा जाते हैं। इनका नाम हो जाता है ओमनीवोरस। ओके, अब समझ जाएंगे, ओमनीवोरस की हिंदी होती है सर्वाहारी और कार्निवोरस को कहते हैं मांसाहारी और हर्बीवोरस को कहते हैं शाकाहारी। तो ये तीन प्रकार के हमारे फूड ईटिंग एनिमल पाए जाते हैं और तीनों के बारे में मैंने आपको डिटेल समझा दिया और आपकी बुक में पहले मैं पढ़ा चुका हूं। ओके, एनी प्रॉब्लम? आपकी क्लियर हुई बात? देखिए, आपकी बुक में सिर्फ इतना ही दिया हुआ था, वो हमने आपको डिजिटल रूप से आपको समझा दिया। चैप्टर में पहले पढ़ा चुका हूं, ये मैंने आपको समझा दिया। अब आप अपनी बुक से जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं उनको कंप्लीट रखिए, टेस्ट होने वाले हैं आपके, और एक एक चैप्टर और पढ़ाएंगे, उसके बाद एग्जाम होंगे। ओके, तो आप अपनी तैयारी में रहें। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं वो हमारी पढ़ाई के लिए अहमियत नहीं दे रहे। जो स्टूडेंट अहमियत नहीं दे रहे, जो पेरेंट्स उनके अहमियत नहीं दे रहे, वो बाद में जाके बहुत ही परेशानी में पड़ने वाले हैं। ओके, इसी के साथ ये चैप्टर आपका फिनिश होता है। जय हिंद, जय भारत।